केद्र सरकार हो या राजसरकारे हो सभी डिपार्टमेंट और ये प्रकार चे सभी नागरिक ये कोरोना वाइरस की लड़ाई में पिछले दो ठाई महिने से लगे विए ऐसे समय साइकलोन का इतना बड़ा संकीट और वो भी सूपर साइकलोन भहती चिंता का विशे था बंगाल जाते जाते वो बुड़ीशा को भी कितना नुक्सान कर पाएगा ये हमेशा चिंता का विशे बना रहा लेकिन जिस प्रकार से यहां पर व्यवस्ताएं इंस्टिटूस्ट लाइफ हुई है गाउं तक नागरिकों को क्या करना है ऐसे संकर के समय इसकी भली भाती जानकारी होने के कारण यहां जीवन बचाने में बहुत बड़ी सफरता मिली है और इसके लिए उडिशा के नागरिक, उडिशा का प्रशासन और उडिशा के मुख्यमंत्री सिमान नविन बावुर। उनकी पूरी टीम अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जब इतनी बड़ी प्राकूर्टी के आपदा आती है तब संपत्ति का नुकसान तो होता ही है पच्चिम मंगाल की तुलना में उडिशा में उतना नुकसान नहीं हुआ है लेकिन जाते जाते भी वो पूँच पटक करके तो जाता ही है ऐसे प्रकार का संकट और इसलिए हाउसिंग में, अग्रिकल्चर में, पावर में, कम्मुनिकेशन में, इन्फा सरक्तर में जो नुकसान हुआ है तो मैंने आज पूरा डिटेल रिव्यू लिया है राज्य सरकार ने भी विस्तार से मेरे सामने सारी बाते रखी है यहां की सरकार की व्यवस्ता की तरफ से बहुत भी जल्द उसका अकलन करके रिपोर्ट बारत सरकार को मेलेगी बारत सरकार की टीम भी तत्कान यहां पहुचेगी और पूरी परिश्दिति का रिव्यू करकर के लंबे समय के लिए रिलीफ हो, रिस्टोर करने की बात हो, रियेबेटिशन की बात हो इन सारी चीजों को प्राथ्विक्ता देते हुए काम आगे बढ़ाये जाएगा लेकिन तत्कान आवश्रक्ता को धानवर रखते हुए भारत सरकार की तरफ से 500 करोट रुपिया एडवांस ववस्था की रुपें देने का हमने देड़ने किया है वाकी आवश्रक्ता है एक बार कंपली रुपें होने के बाद रही बाद रहावलेट्र की पुरी योजना बनने के बाद बारत सरकार भी कंदे से कंदा मिलाकरे, ओडिशा के विकांश की आत्रा व्याटर है पूसिब एडूसर पर्षा इन दो कुछा है, पुस्पली एर ने भी जा भी आत्राश्य पूस्था प्रूस बहुत कांट पूस्था प्रूसर कोरा है, उड है वरवांथित, लिद गलतें झाल झाल